जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। richa chadha ने शायद वो तीन शब्द लिखते समय सोचा भी नहीं होगा कि ये मामला इतना ज़्यादा आगे बढ़ जाएगा। akshay kumar का इसके ऊपर रिएक्शन सामने आया, विवेक रंजन अग्निहोत्री जी का इसके ऊपर रिएक्शन सामने आया। आप सभी को kay kay menon का एक वो किरदार याद होगा जो कि उन्होंने शौर्य मूवी में निभाया था, ब्रिगेडियर प्रताप का। उस मूवी को किसी ने याद नहीं रखा, लेकिन उस मूवी के जो आखिरी के करीब 15 से 20 मिनट का सीन था, उस सीन को सभी ने याद रखा, वो आपने भी देखा होगा। उनका भी इस सब्जेक्ट के ऊपर रिएक्शन सामने आया और साथ साथ रिएक्शन सामने आया है arfa khanum sherwani का, जो कि यहाँ पर akshay kumar को लताड़ती हुई नजर आ रही हैं कि akshay kumar के कारण आज पूरी की पूरी ट्रोल आर्मी रिचा के पीछे पड़ी हुई है। अब देखिए, जितना कि मैं समझता हूँ कि यदि आप किसी एक मुद्दे के बारे में बोलने के लिए आगे बढ़ते हैं तो फिर आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं भैया मैंने तो बोल दिया लेकिन आप लोग पलट के मुझे कुछ नहीं बोलेंगे। भाई आप अगर पब्लिक प्लेस में जाकर, पब्लिक स्पेस में जाकर कोई बात कह रहे हैं और फिर उसके बाद आपको उसका रिएक्शन मिल रहा है तो फिर कहीं ना कहीं तो आप ही जिम्मेदार हुए। यदि आपको पब्लिक के रिएक्शन का इतना ही आ, वो था कि नहीं यार पब्लिक का रिएक्शन मुझे नहीं झेलना, जिसके कारण से आपने अपना ट्वीट भी डिलीट कर दिया, तो आपको फर्स्ट टाइम में वो ट्वीट करना ही नहीं चाहिए था। अब ऐसे में जो लोग वकालत करने के लिए आ रहे हैं उनकी, उनके बारे में हम ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते। तो हम लोग यहाँ पर दोनों के ट्वीट देख लेते हैं कि दोनों ने क्या कुछ ट्वीट किया है और उसके बाद देखेंगे कि arfa khanum sherwani को लोग क्या कुछ कहकर रिप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहले अगर हम arfa khanum sherwani के ही ट्वीट की तरफ देखें तो इन्होंने लिखा है कि asking questions is the greatest act of patriotism, मतलब कि सवाल पूछना तो सबसे बड़ी देशभक्ति होती है। Sucking up to the government is cowardice, मतलब कि गवर्नमेंट के तलवे चाटना है, उसी प्रकार का कुछ वर्ड इन्होंने लिखा है। सकिंग अप से इनका क्या मतलब है यही जाने कि वो जो होता है वो एक डरपोक का इंसान का बिहेवियर होता है। Akshay Kumar shame on you for unleashing fascist troll army on Richa Chadha. Akshay Kumar तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि तुमने एक फासिस्ट ट्रोल आर्मी को richa chadha के ऊपर छोड़ दिया है। अब यहाँ पर इन्होंने काफ़ी बड़ी बड़ी बातें कही हैं इस ट्वीट के अंदर, इन्होंने अपने दिल की बात कही है कि भैया आपने इनको एक्सपोज कर दिया। फिर मैं वही कहूँगा कि भाई अगर आपको इतना ही इस चीज़ से लग रहा तो आपको इन फॉरवर्ड मतलब फॉरवर्ड जाके इस बारे में कुछ बोलना ही नहीं चाहिए था। वहीं अगर हम लोग कोशिश करें देखने की कि भैया kay kay menon जी ने इसको लेकर क्या ट्वीट किया है, तो kay kay menon ने लिखा है, Our brave men and women in uniform put their lives on the line to keep every citizen of our nation safe and secure. मतलब कि हमारे जो देश की जो वीर जवान हैं, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, वो सभी अपनी जान हथेली पर रहकर वहाँ पर सीमा पर हमारी रक्षा करते हैं, जिससे कि हम सभी सुरक्षित रह सकें। Least we can do is to behold love, respect and gratitude in our hearts towards such valour. जय हिंद, वंदे मातरम। मतलब कि हम बस इतना कर सकते हैं कि हम उनके लिए अपने दिलों में पूरी उनके लिए एक रिस्पेक्ट रखें और सब कुछ रखें। साथ साथ उन्होंने वही जो richa chadha का जो ट्वीट है उसका स्क्रीनशॉट शेयर किया। मतलब सीधा सा इशारा उनका था कि भैया मैं किस तरफ ये बात को लेके जाना चाह रहा हूँ, आप लोग उसी तरफ तक जाएं, कहीं और ये बात ना ही जाए तो बेहतर होगा। और वही जैसा कि मैंने आपको कहा कि ब्रिगेडियर प्रताप का जो रोल था उसके कारण ये आज बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। अब हम लोग दोबारा चलते हैं arfa khanum sherwani के ट्वीट की तरफ और ज़रा देख लेते हैं कि उनके ट्वीट के ऊपर लोग जो हैं किस तरीके से रिएक्शन दे रहे हैं, क्योंकि रिएक्शन तो आएगी, every action has an equal and opposite reaction.
यहाँ पर हम देखते हैं ये ट्वीट है उनका जो कि उन्होंने किया था। इसके ऊपर पहले ट्वीट में लिखा है and what makes you think that only you have the right to ask questions, nobody likes your kind of journalism, Bihar आओगे ना दीदी तो बाप रे, ये इस प्रकार की चीज़ें नहीं लिखनी चाहिए। इसके आगे उन्होंने लिखा है कि every day his words become true, asking questions to government is patriotism, keep army out of it, army is not of Modi BJP, they are for every Indian citizen, hatred for Modi is converted to hatred for army. ये लिटरली आजकल होता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब जो भी चीज़ उससे संबंधित होगी सबको घेर लो। उर्मी ने लिखा है कि what is the difference between government and army, maybe you need to start your basics from here. इसके आगे विकास ने कहा why don't you ask for deny ask questions for denying denying your entry, sucking up to the verdict is cowardice. दरअसल जामा मस्जिद में पहले महिलाओं के एंट्री को बैन कर दिया गया था, लेकिन फिर बाद में जब एनसीडब्ल्यू की तरफ से उनको नोटिस भेजा गया तब कुछ उसमें क्लैरिफिकेशन हुआ है। यहाँ पर फिटिंग फैक्ट से ट्वीट लगाया, people who okay with US citizens, कोई सा नाम लिखा है, and his team abusing Indian army have problem with Akshay Kumar supporting Indian army. Rohini Singh, Rohini draws huge salary from the wire for doing nothing and she also ask of Akshay is Canadian. बहुत बढ़िया। इस साल सुनील जी ने लिखा है कि आर्मी पर व्यंग करना देशभक्ति नहीं हरामीपन है, सब चला गया पर आपका अच्छा ठीक। रूपा मूर्ति ने लिखा है कि asking questions based on informed and unbiased opinion should be encouraged. However Richa did not ask a question, she made an ill informed statement based on her info from biased journalist like you whose disdain for government translates to, अच्छा भैया सीधी बात है, your expectations are too high from Arfa. <laughs> You can you call insulting army men who put their lives at stake to protect us patriotism. Sucking up to your masters to oppose everything that the government does is shamelessness. Shame on you for supporting someone who mocks our army man. Kapil ने इसके ऊपर लिखा है कि भारत को गाली दो, सेना को गाली दो, मोदी को गाली दो, कांग्रेस गैंग आपको अपने फूफा फूफी बना लेंगे। हमें सिर्फ स्ट्रेटजी बदली है, अपनी आइडियोलॉजी नहीं। ये स्टेटमेंट तो इनका खैर काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था। Shame on you that you have you have not condemned Richa Chadha for insulting Indian Army. When are you doing that? इस बेचारी को का घर इन्हीं हरकतों की वजह से चलता है। अब देश को इंडियन आर्मी को सपोर्ट करने लगेगी तो पैसा नहीं मिलेगा बेचारी को, फिर घर कैसे चलेगा? कहाँ जा रही है हमारी बुजुर्ग पीढ़ी? <laughs> क्या बताऊँ आपको, देख सकते हैं आप कितने सारे लोग इस बात को लेकर ट्वीट कर रहे हैं। अच्छा, ये एक काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है।
दिल्ली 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 दिल्ली।
बस जैसे उसके ट्वीट से पहले तो सब चड्डा को फूल माला पहना रहे थे। She has mocked the bravery and the martyrdom of our heroes, she deserves what she is getting.
कई सारे ट्वीट्स आ रहे हैं, अब क्या ही बताएं, मतलब बहुत सभी लोग इस पर लक्ष्य हासिल करने, अ, करने तक बदली हुई रणनीति वाली मैडम richa chadha इस ट्वीट में आर्मी के वक्तव्य का मजाक उड़ा रही हैं या सरकार से सवाल पूछ रही हैं। सरकार से सवाल पूछना है तो सरकार के वक्तव्य को कोट करो, सेना के वक्तव्य को नहीं। बिल्कुल, तो यहाँ पर इस तरीके से अब रिएक्शन सामने आ रहा है इनके ट्वीट के ऊपर कि भैया आपने जो चीज़ें कही हैं वो सरासर गलत कही हैं और इस तरीके से चीज़ों को कहा भी नहीं जाना चाहिए था। लेकिन मुद्दा वही है अभी भी कि आपने जिस कॉन्टेक्स्ट में बात कही है, जिस संदर्भ में बात कही है, वो काफ़ी हद तक क्लियर है और जिस तरीके से लोग उसको लेकर रिएक्ट कर रहे हैं, देखिए वही है ना, अगर आप सामने जाकर कुछ ऐसी बात कह रहे हैं जो लोगों को पसंद नहीं आ रही पब्लिक स्पेस में, आप प्राइवेट स्पेस में बैठकर बात नहीं कर रहे हैं, आप कमरे में बैठकर बात नहीं कर रहे हैं, आप पब्लिक स्पेस में बात कर रहे हैं, तो फिर वहाँ पर तो आपको रिएक्शन मिलेंगे ही। और सीधी सी बात है, आप इंडस्ट्री से आ रहे हैं तो इंडस्ट्री के लोग अगर आपको इस बात को लेकर पॉइंट आउट कर रहे हैं तो फिर आपको ये चीज़ें पहले सोचनी चाहिए थी। तरह तरह की बातें चल रही हैं, मामा अर्थ को बॉयकॉट किया जा रहा है, बॉलीवुड को बॉयकॉट करने की बात चल रही है और कहीं ना कहीं इंडस्ट्री के, अ, लोगों के द्वारा इस प्रकार के जो कथन दिए जाते हैं, कहीं ना कहीं वो कथन ही एक बड़ा कारण बनते हैं कि आगे चलकर इन लोगों को इस प्रकार से बॉयकॉट का सामना करना पड़ता है। इस बारे में हम लोग जितना भी बोलें उतना कहीं ना कहीं कम ही दिखता है। मतलब आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है, बिल्कुल आपकी राय भी बिल्कुल जानने लायक है, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर चीज़ें आई हैं निकल कर, वो वाकई में काफ़ी ज़्यादा सोचने के लिए आपको मजबूर करेंगी। और वैसे भी kay kay menon जी काफ़ी एक रिनाउंड पर्सन है, उन्होंने जो ट्वीट किया इसको लेकर वो भी साफ शब्दों में बताता है कि जो चीज़ गलत है वो चीज़ गलत है। आप गलत चीज़ को आखिर कब तक डिफेंड करेंगे, कैसे डिफेंड करेंगे और क्यों ही डिफेंड करेंगे। तो ऐसे में चीज़ें ऑब्वियस सी बात है, थोड़ी बहुत तो मतलब लोगों को बुरी लगी जाती है। लेकिन बात फिर वही है कि बात बुरी है तो फिर आपको बोल बोलो ही मत ना। अगर आपको लग रहा है कि नहीं आपको इसका रिएक्शन अच्छा नहीं लगेगा तो आप मत बोलो इस चीज़ को। लेकिन बस वही है, इन सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा कोई सोचता नहीं। आपका क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।